नमस्कार, Capital TV Bihar देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ निम्मी सिन्हा और स्वागत है आपका स्पेशल रिपोर्ट में। Bihar के सियासी उठापटक के बीच अब RJD supremo Lalu Yadav की एंट्री होने वाली है। राष्ट्रीय जनता दल के राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू यादव शुक्रवार को Singapore से भारत लौटेंगे। पिछले साल दिसंबर में kidney के operation के लिए RJD supremo Singapore गए थे। लालू यादव अब स्वस्थ हैं और वतन वापस लौट रहे हैं, लेकिन लालू यादव अभी Bihar नहीं लौटेंगे। क्या है लालू यादव की आगे की रणनीति, देखिए इस रिपोर्ट में। क्यों नहीं लौट रहे Bihar? आपको बता दें कि शुक्रवार को लालू यादव वतन वापसी करने वाले हैं। RJD supremo lalu prasad yadav शुक्रवार को Singapore से भारत वापस आ रहे हैं, लेकिन Bihar के सियासी भूचाल के बीच लालू यादव का अभी पटना आने का कोई प्लान नहीं है। दरअसल लालू यादव Singapore से दिल्ली उतरेंगे। इसके बाद वो अपनी बेटी मिसा भारती के पास ही कुछ दिन रुककर स्वास्थ्य लाभ लेंगे। इससे पहले आपको बता दें कि 5 दिसंबर को लालू यादव की kidney का operation Singapore में हुआ था। लालू की छोटी बेटी Rohini Acharya ने अपने पिता को अपनी kidney दी थी, मगर अब वो स्वस्थ हैं। इसी के साथ आपको यह भी बता दें कि लालू यादव Singapore से अपनी बेटी मिसा भारती के साथ भारत लौटे हैं। वहीं लालू की सेहत पर अभी भी डॉक्टरों की नजर है। ऐसे में जब लालू Singapore के मौसम से भारत आएंगे तो सेहत को ध्यान में रखते हुए कुछ दिन दिल्ली में बेटी मिसा भारती के सरकारी आवास पर रहेंगे। लेकिन लालू यादव फिलहाल Bihar नहीं आएंगे। लेकिन ये कयास लगाए जा रहे हैं कि लालू यादव होली से पहले Bihar आ सकते हैं। Bihar में जातिगत जनगणना को लेकर सियासत भरपूर है। आपको बता दें कि जातिगत जनगणना का मुद्दा कुछ दिनों पहले जेडीयू से सांसद महाबली सिंह ने भी लोकसभा में उठाया था। हालांकि Bihar में जातिगत जनगणना शुरू हो चुकी है। वहीं अब लोकसभा चुनाव 2024 में गठबंधन सरकार इस पर सियासत करने में जुटी है। देखिए इस रिपोर्ट में। सियासत में एक्टिव होंगे लालू। माना जा रहा है कि लालू यादव जब होली से पहले Bihar लौटेंगे तो वो प्रदेश के सियासत में फिर से एक्टिव हो सकते हैं। इसके लिए प्लान तैयार है। उनके आने के बाद जातिगत जनगणना की रिपोर्ट को अमल में लाया जा सकता है। Bihar में जातीय जनगणना 31 मई तक समाप्त हो जाएगी। माना जा रहा है कि इसके बाद महागठबंधन सरकार एक्शन मोड में आ जाएगी। 2024 के लोकसभा चुनाव में सरकार इसे Bihar में भुनाने की कोशिश करेगी। राष्ट्रीय जनता दल प्रमुख लालू प्रसाद यादव के Singapore से वापस आने का Bihar में बेसब्री से इंतजार हो रहा है। lalu yadav kidney के ऑपरेशन के लिए Singapore गए थे, जहां उनकी किडनी का सफल ऑपरेशन हुआ। तब से lalu yadav Singapore में ही अपनी छोटी बेटी Rohini Acharya के पास रहकर स्वास्थ्य लाभ ले रहे हैं। इसी बीच लालू Bihar के सियासी एजेंडे भी तैयार कर रहे हैं।
लालू की वापसी को लेकर आरजेडी के कार्यकर्ताओं में उत्साह है। वे इसे तेजस्वी यादव की ताजपोशी से जोड़कर देख रहे हैं। माना जा रहा है कि RJD supremo लालू प्रसाद जब Bihar आएंगे तो महागठबंधन के नई मुद्दों सुधाकर सिंह से लेकर उपेंद्र कुशवाहा तक का समाधान करेंगे। देखिए इस खास रिपोर्ट में।
सुधाकर सिंह का होगा फैसला। आपको बता दें कि lalu yadav Bihar आएंगे तो सभी की नजरें सुधाकर सिंह और उपेंद्र कुशवाहा पर होंगी। सबसे पहले बात करते हैं सुधाकर सिंह की। महागठबंधन के सर्वमान्य नेता नीतीश कुमार को लेकर सुधाकर सिंह ने मोर्चा खोल रखा है। वो अपने ही गठबंधन के सीएम नीतीश को घेरने का कोई मौका नहीं छोड़ते हैं। पार्टी ने सुधाकर सिंह के बयानों को देखते हुए उन्हें शो कॉज नोटिस भी दिया गया है। इसका जवाब भी सुधाकर सिंह ने दिया, लेकिन इसके बाद भी सुधाकर सिंह शांत नहीं हुए। मोतिहारी में सुधाकर सिंह ने 6 फरवरी को एक बार फिर नीतीश कुमार पर हमला बोला था। सुधाकर सिंह ने कहा कि नीतीश कुमार ने Bihar को गर्त में धकेल दिया है, अब निकल पाना मुश्किल है। सुधाकर सिंह के मामले में कहा जा रहा है कि जब लालू Bihar आएंगे तो गठबंधन और नफा नुकसान देखते हुए सुधाकर सिंह पर कोई बड़ा फैसला हो सकता है।
Bihar में उपेंद्र कुशवाहा का मुद्दा सर्दी में गर्मी का एहसास दिलाने जैसा है। इन दिनों सर्दियों में भी Bihar का सियासी पारा हाई है। उपेंद्र कुशवाहा के मुद्दे को लेकर खूब सियासत हो रही है। इसी दांव पेच के बीच lalu yadav की Bihar में एंट्री कुशवाहा पर बड़ा एक्शन का रूप ले सकता है। वो कैसे, देखिए इस रिपोर्ट में।
कुशवाहा का फैसला। आरजेडी के लिए जैसे सुधाकर सिंह हैं, वैसे ही जेडीयू के लिए उपेंद्र कुशवाहा हो गए हैं। अब तक पार्टी में अपना हिस्सा मांगने वाले उपेंद्र कुशवाहा ने नीतीश के बाद अब तेजस्वी के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। उपेंद्र कुशवाहा ने कहा कि अगर नीतीश कुमार तेजस्वी यादव को कमान सौंपने की संभावना से इनकार करते हैं तो वह अपना विद्रोह छोड़ देंगे। हालांकि नीतीश कुमार पहले ही कह चुके हैं कि उपेंद्र कुशवाहा किसी और की भाषा बोल रहे हैं, उन्हें जहां जाना है जाएं। नीतीश के बयान के बाद उपेंद्र कुशवाहा को जेडीयू संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष पद से हटा दिया है। ऐसा बयान ललन सिंह और जेडीयू प्रदेश अध्यक्ष उमेश कुशवाहा ने दिया। हालांकि लिखित में अब तक जेडीयू की ओर से इसकी कोई घोषणा नहीं हुई है। दरअसल नीतीश कुमार कार्रवाई करके नहीं चाहते हैं कि उपेंद्र कुशवाहा को कोई शहीद कहे। जेडीयू कुशवाहा पर हमलावर हैं, लेकिन कार्रवाई करने से हिचक रही है। माना जा रहा है कि lalu yadav जब Bihar आएंगे तो नीतीश और आरजेडी चीफ बैठकर सभी समीकरणों पर चर्चा करेंगे। हो सकता है इसके बाद उपेंद्र कुशवाहा पर कोई बड़ा एक्शन हो।
Bihar मंत्रिमंडल विस्तार का मामला काफी दिनों से अटका हुआ है। जिस कैबिनेट विस्तार को सीएम नीतीश कुमार हरी झंडी दिखा रहे थे, उसी फैसले पर डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव की बोल तीखी निकलती सुनाई पड़ी। मंत्रिमंडल विस्तार पर क्या है आरजेडी का एजेंडा, देखिए इस रिपोर्ट में।
मंत्रिमंडल विस्तार पर फैसला। लालू प्रसाद के घर आने के साथ ही मंत्रिमंडल विस्तार पर हो रही चर्चा का भी पटाक्षेप होने की बात कही जा रही है। मंत्रिमंडल में राजद के दो विधायकों की तरफ से मंत्री पद से इस्तीफे देने के बाद लगातार चर्चा हो रही है। कयास भी लगाए जा रहे हैं कि लालू यादव के पटना आने के बाद मंत्रिमंडल विस्तार हो सकता है। ऐसे में लालू यादव के सामने एक बड़ी चुनौती उस चेहरे का चयन करने को लेकर होगी जो राजद के कोटे से मंत्री पद की शपथ लेंगे। Bureau report, capital TV.
बहरहाल आपको बता दें कि लालू भले ही अभी बिहार से दूर बैठे हों, मगर उनकी राजनीतिक एजेंडा अंदर ही अंदर तैयार की जा रही है। अब देखना यह है कि आखिर लालू यादव का बिहार के सियासत में एंट्री क्या रंग लाती है। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप जुड़े रहे Capital TV Bihar के साथ। दीजिए इजाजत, नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।
मैं राजनीति करता नहीं, पर राजनीति को बहुत गहरे तक समझता हूं। मैं लोगों के बीच रहता हूं, लोगों के मन को अच्छे से जानता हूं। पब्लिक और पॉलिटिक्स की हर नब्ज को खूब पहचानता हूं। संघर्ष की सियासत से सत्ता के सिंहासन तक मैं हर खबर से खरा सच निकालता हूं। ना कोई दौड़, ना कोई रेस। Capital TV, Uttar Pradesh.